हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे HSSC practice set. आप practice set के बिना किसी भी एग्जाम को क्लियर नहीं कर सकते। अगर अपना एग्जाम में सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो practice set देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सेट देने से हमें पता चल जाता है कि हम तैयारी, हमारी तैयारी कैसी चल रही है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पर। क्वेश्चन नंबर वन है, निम्न में से कौन सी मस्जिद गुरुग्राम में स्थित है? तो इनमें से कौन सी मस्जिद गुरुग्राम में स्थित है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सराय अलीवर्दी की मस्जिद गुरुग्राम में स्थित है। जो शीशे वाली मस्जिद होगी, काजी मस्जिद, लाल मस्जिद, ये सभी मस्जिद रोहतक में स्थित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो है, कैक्टस गार्डन जो एशिया का सबसे बड़ा कैक्टस गार्डन है वह हरियाणा राज्य में कहाँ पर स्थित है? तो किस जिले में स्थित है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, पंचकूला जिले में स्थित है कैक्टस गार्डन। और पंचकूला में एक यादवेंद्र उद्यान भी, आपको ये भी याद रखना, जिसे उत्तर भारत का नंदनवन भी कहा जाता है। और पंचकूला में एक फिदाई खां का गार्डन है जिसे मुगल गार्डन भी कहा जाता है, जिसकी स्थापना सोलह सौ इकसठ में की गई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन है, ज्योतिसर सरोवर कहाँ स्थित है? तो ज्योतिसर सरोवर कहाँ स्थित है? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यह कुरुक्षेत्र में स्थित है ज्योतिसर सरोवर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार। दोस्तों आप भी कमेंट करके बताना कि आपको कितने क्वेश्चन पहले से आते हैं, आपके कितने क्वेश्चन ठीक पाए। क्वेश्चन नंबर चार है, श्री चौरंगी नाथ द्वारा निम्न में से किसकी स्थापना की गई थी? तो इनमें से किसकी स्थापना की गई थी चौरंगी नाथ के द्वारा? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, स्थल बोहर मठ की स्थापना की गई थी चौरंगी नाथ द्वारा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्न में से किस स्थान पर चैतन्य महाप्रभु की कुटिया स्थित है? तो किस स्थान पर चैतन्य महाप्रभु की कुटिया स्थित है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ये कुबेर में स्थित है। और कुबेर कहाँ? तो आपको पता होगा कुरुक्षेत्र में। क्वेश्चन नंबर छह है, राज्य का कौन सा स्थान छोटी काशी के नाम से प्रसिद्ध है? तो इनमें से किसे छोटी छोटी काशी कहा जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, कैथल को छोटी काशी कहा जाता है और भिवानी को भी कहा जाता है, आपको ये भी याद रखना है, लेकिन छोटी काशी कहा जाता है कैथल को और भिवानी को काशी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सात है, एतमादुद्दौला का मकबरा आगरा में कहाँ पर स्थित है? सॉरी, आगरा में किसने बनवाया था? तो किसके द्वारा बनाया गया है एतमादुद्दौला का मकबरा? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो इसे नूर जहां द्वारा बनाया गया था। आपको सुमेलित करना है, आपको सुमेलित करना है इनमें से क्या होगा राइट आंसर। तो प्लीज सोच कर बताना क्या हो सकता है। तो आप ट्राई करते हैं हम सब मिलकर। देखो आप सबसे पहले आसान को टिक करते हैं। चोरी चौरा तो आपको सबको याद होगा, तो ये कहाँ पर घटित घटना? तो ये घटित थी उत्तर प्रदेश में, ठीक। और ये यरवदा जेल का नाम तो आपने सुना होगा, यरवदा जेल, तो ये कहाँ पर? ये महाराष्ट्र में पड़ती है, पुणे के पास में। और जो ये है बारदोली, तो बारदोली कहाँ हो सकती है? तो बारदोली सत्याग्रह भी आपने सुना होगा जो उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? ये गुजरात में हुआ था। और बच गया है नोआखली, तो ये एक ही बचा है पश्चिम बंगाल में, ठीक। राइट आंसर ये होगा।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ है, मध्यकाल में बटाई शब्द का अर्थ क्या है? मध्यकाल में बटाई शब्द का अर्थ क्या था तो आपको बताना है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, लगान निर्धारण का तरीका कहा जाता था बटाई को। क्वेश्चन नंबर नौ है, दस सॉरी, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ किया था? तो गांधी जी ने असहयोग आंदोलन कब शुरू किया गया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, 1920 में शुरू किया गया था गांधी जी ने असहयोग आंदोलन, और 1922 में चौरा चौरी की घटना होने के बाद इसे वापस ले लिया गया था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भील जाति कहाँ पाई जाती है? तो भील जाति कहाँ पाई जाती है आपको बताना है। तो पाई जाती है ऑप्शन डी, महाराष्ट्र में पाई जाती है भील जाति। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्न में से कौन सा अपशगुन है? तो इनमें से क्या अपशगुन माना जाता है हरियाणा में? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, भैंस पर सवार ग्वाले को अपशगुन माना जाता है हरियाणा में, अगर किसी व्यक्ति को दिख जाता है सुबह सुबह। क्वेश्चन नंबर तेरह है, सोनीपत स्थित गिरिज खां का मकबरा किस शैली में निर्मित है? तो किस शैली में बनाया गया है सोनीपत में गिरिज खां का मकबरा? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो इसे पठान शैली में बनाया गया। दोस्तों अगर मुझसे कुछ भी क्वेश्चन गलत हो जाए तो मुझे माफ़ कर देना। ये ऑप्शन जो भी पीछे दिए गए practice set में उसी के आधार पर करा रहा हूँ, और मुझे जो गलत लग रहा है मैं वह सही करके भी करा रहा हूँ। अगर कुछ फिर भी मुझसे कुछ गलत आ जाए तो प्लीज़ आप कमेंट जरूर करना कि सर यही इसका आंसर राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन सबसे बड़े राज्य हैं। तो आपको सबसे बड़े राज्य बताने हैं क्षेत्रफल के क्रम में, पहले सबसे बड़ा फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा। तो राइट आंसर होगा क्या होगा? तो राइट आंसर आपको दिख जाएगा, सबसे बड़ा है राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश, फिर महाराष्ट्र। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एक विकास खंड पर पंचायत समिति होती है तो उसका कार्य क्या होता है? जो एक विकास खंड पर पंचायत समिति होती है तो उसका कार्य क्या होता है? तो उसका राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन हो बी, एक प्रशासकीय अधिकरण होता है एक विकासखंड पंचायत समिति का कार्य, यानी कि इसका गठन करती हुई। क्वेश्चन नंबर सोलह है, मांसपेशियों में किस दरों के एकत्रित होने से थकावट होती है? तो किस दरों के एकत्रित होने से थकावट होती है मांसपेशियों में? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो लैक्टिक अम्ल के कारण मांसपेशियों में थकावट होती है। जब भी हम अधिक लंबा दौड़ते हैं तो हमारी मांसपेशियां दुखने लगती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह। दोस्तों ये क्वेश्चन गलत है, मैं आपको जो सही सही है मैं उनको करवा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? एक सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित है। आपको जो गलत है उसका चयन करना है। देखते हैं पहला, भारतीय राष्ट्रीय ये कहाँ पर स्थित है? तो गुरुग्राम में रक्षा विद्यालय स्थापित है, ये भी राइट है, ठीक। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी ये कुरुक्षेत्र में स्थापित है, ये भी राइट है। और जो ये राष्ट्रीय डेयरी है ये करनाल में है, ये भी आपको राइट पता है। जो ये राष्ट्रीय ब्रेन शोध संस्थान है ये साधुपुर में नहीं है, ये गुरुग्राम के मानेसर में स्थित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस है, योगेश्वर दत्त किस खेल से संबंधित है? तो योगेश्वर दत्त किस खेल से संबंधित है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो ये कुश्ती से संबंधित है योगेश्वर दत्त। क्वेश्चन नंबर तेईस है, हरियाणा में निम्न में से किस खाद्यान्न की खेती की जाती है? तो इनमें से किस खाद्यान्न की खेती की जाती है हरियाणा में? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। तो हरियाणा में सभी खेती की जाती है, गेहूं, चावल और चना, इनकी सबसे ज़्यादा खेती होती है वैसे गेहूं की। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, राज्य का कौन सा जिला खुम्बी के उत्पादन में देश में अग्रणी है? तो हरियाणा के किस जिले में खुम्बी का उत्पादन सबसे ज़्यादा किया जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो ये सोनीपत में किया जाता है। और सोनीपत में ही गिरिज खां का मकबरा है, ये भी आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इकतीस। दोस्तों बीच में क्वेश्चन गलत है, ये आपको जो ठीक ठीक क्वेश्चन है वही करवा रहा हूँ मैं आपको। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, अरावली की पहाड़ियाँ हरियाणा के किस क्षेत्र में स्थित है? तो अरावली की पहाड़ियाँ हरियाणा के किस क्षेत्र में स्थित है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो मेवात या नूह में स्थित है अरावली की पहाड़ियाँ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्न में से लोढ़ा पैनल की सिफारिश को अपनाने के लिए पहले बीसीसीआई का सदस्य बन गया था, कौन बना था जिस पैनल को अपनाने वाला सदस्य कौन सा संघ ने अपनाई थी? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, विदर्भ क्रिकेट संघ ने इस पैनल को अपनाया था। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, कौन से दो राज्य देश में सबसे पहले खुले में शौच मुक्त राज्य स्टेट बन गए? तो कौन से बने थे पहले? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, गुजरात व आंध्र प्रदेश भारत में सबसे पहले खुले में खुले में शौच मुक्त स्टेट या राज्य बन गए थे। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है जय जवान आवास योजना के तहत सैनिकों के आश्रितों को मिलने वाली राशि की सीमा क्या है? तो कितनी राशि दी, दी जाती है जय जवान आवास योजना के तहत सैनिक के परिवार को? तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो उन्हें पचास लाख रुपए दिए जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयालीस, हाल ही में बदले गए नूह जिले का पुराना नाम क्या है? तो नूह जिले को पहले किस नाम से जानते थे? तो मेवात के नाम से जानते थे। क्वेश्चन नंबर तिरतालीस है, हाल ही पुरस्कार के तहत कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो हाल ही पुरस्कार के तहत कितनी राशि प्रदान की जाती है? दोस्तों आपको इसका कमेंट करके बताना है, क्वेश्चन आपके लिए है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, हरियाणा में हिंदी का प्रथम साहित्यकार किसे माना जाता है? तो हरियाणा में हिंदी का प्रथम साहित्यकार किसे माना जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो चरौगीनाथ को हरियाणा में हिंदी साहित्य का प्रथम साहित्यकार माना जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, ग्रामीण क्षेत्रों में जनसंख्या वृद्धि दर दो हज़ार में कितनी थी? तो दो हज़ार ग्यारह में हरियाणा के ग्रामीण क्षेत्रों में वृद्धि दर कितनी थी? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो दस प्रतिशत थी ग्रामीण क्षेत्रों में वृद्धि दर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियालीस, शाह चोखा खोरी का मेला किस समुदाय से संबंधित है? तो किस समुदाय से संबंधित है मेला शाह चोखा खोरी का मेला? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो ये मुस्लिम समुदाय से संबंधित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, रीजनिंग का है। यदि किसी सांकेतिक भाषा में स्कूल को ये लिखा जाता है तो मास्टर को उसी सांकेतिक भाषा में क्या लिखा जाएगा? तो आपको बताना क्या लिखा जाएगा। दोस्तों आपको इसका एक तरीका देख लेते हैं। देखो आपने देखा एस में एक जोड़ दिया जाता है तो एस पास एक टी आता है तो एस प्लस में एक टी, सी में एक दो जोड़ दिया जाता है तो एस सी और डी, एच में एक जोड़ दिया जाता है तो आई आता है, ओ में एक जोड़ दिया जाता है तो पी, ओ में एक जोड़ दिया पी, एल में एक जोड़ जोड़ दिया जाता है तो एम आना था। तो इसी प्रकार एम में एक जोड़ देते तो एम के बाद क्या आता है तो एन, ए में एक जोड़ देते तो ए के बाद आता है बी, एस के बाद एक जोड़ देते तो टी, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो ये आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, यदि किसी सांकेतिक भाषा में पीच को ये लिखा जाता है तो रेडी को क्या लिखा जाएगा? तो इसका भी आप देख लेना, ऊपर वाले के साथ मेल खाता है ये भी शायद। देख पी में दो जोड़ दिया जाता है तो पी क्यू आर एस, फिर ई में दो दो जोड़ दिया जाता है तो ई एफ जी, तो उसी प्रकार आर में दो जोड़ देते हैं तो क्या आएगा आर एस टी आएगा, शुरू में टी आएगा, ठीक। फिर ई में दो जोड़ दिया जाता है तो जी आएगा, जी आएगा, ठीक। फिर ए में दो जोड़ दिया जाता है तो सी आएगा, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनचास है, हरियाणा का पहला बागवानी विश्वविद्यालय कहाँ खोला गया था? तो कहाँ पर खोला गया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो ये करनाल में खोला गया था हरियाणा का पहला बागवानी विश्वविद्यालय, यानी कि इसका नाम है महाराजा प्रताप सिंह बागवानी विश्वविद्यालय। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचास पर चलते हैं। हरियाणा सरकार द्वारा दिव्यांगों के लिए शुरू की गई आवास योजना को क्या नाम दिया गया है? तो क्या नाम दिया गया था जब हरियाणा सरकार ने दिव्यांगों के लिए आवास योजना को शुरू किया था तो उसे क्या नाम दिया गया था, फुल नाम क्या था उसका? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो उसे अनुकूल गृह योजना नाम दिया गया था। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौवन है, हरियाणा के पशुपालन और डेयरी विभाग का मंत्री कौन है? दोस्तों ये शायद इसमें ऑप्शन में प्रिंट दी गलत दी हुए है, तो राइट आंसर आपको बता देता हूँ। तो पशुपालन और कृषि मंत्री कौन है हरियाणा में? तो जेपी दलाल, आपको ये भी याद रखना है। और पशुपालन और डेयरी विभाग को अब की बार बजट में पच्चीस सौ बारह सौ पच्चीस करोड़ रुपए मिले हैं, ये भी आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट। और ये जो अनिल विज है ये स्वास्थ्य मंत्री है, और ये जो दो पहले है ये पिछली खट्टर सरकार में मंत्री थे, अब की बार में नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छप्पन, भारतीय शब्द का बहुवचन होगा। तो भारतीय शब्द का बहुवचन क्या होगा आपको बताना है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो भारतीय होगा भारतीय शब्द का बहुवचन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर सत्तावन पे, अट्ठावन गलत है, ये उनसठ भी गलत है। इकसठ पे चलते हैं। दूध में हमेशा होता है, तो दूध में हमेशा क्या पाया जाता है? तो दूध में पाया जाता है हमेशा कैल्शियम होता है, तो आपको पता होगा। क्वेश्चन नंबर बासठ है, एक मनुष्य में हमेशा होता है, तो एक मनुष्य में हमेशा क्या पाया जाता है? ये क्वेश्चन आपके लिए कंफ्यूजन कर सकता है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक मनुष्य में हृदय पाया जाता है हमेशा। दांत के बिना भी काम चल सकता है, पाँव के बिना भी, कैल्शियम के बिना भी, लेकिन एक हृदय के बिना काम नहीं चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होती है? तो प्रकाश वर्ष होती है हमेशा दूरी मापने की इकाई को प्रकाश वर्ष कहा जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर छियासठ पर, सात सौ बीस आठ सौ चालीस, आपको ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो इसके बाद सेट यहाँ पर क्या आएगा? तो यहाँ पर आएगा सत्तर, सत्तर आएगा यहाँ पर, आप ट्राई कर लेना कैसे आया। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, धन, धन का दुरुपयोग तो लेखन का क्या होगा? दोस्तों आपको बता देता हूँ, मान लो कभी-कभी अगर हम हमारे पास ज़्यादा धन हो जाता है तो हम उसका दुरुपयोग करने लगते हैं, तो वैसे ही लेखन में क्या होता है, तो लेखन में भी अशुद्धि होती है लिखते इसमें, तो उसे अशुद्धि राइट होगा। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, ई आई जी के को ई ए सी वाई है तो आर वी टी वाई का क्या होगा? तो यहाँ पर क्या आएगा? तो आप ट्राई करके देखना है क्या होगा। दोस्तों इसके साथ एक नया फार्मूला बना शायद, इसका जोड़ आएगा बत्तीस, इसके जोड़ेंगे तो इसको आएगा चौंतीस, जैसे ई पाँच पे है, आई सात पे है, तो जी नौ पे ऐसे जोड़ेंगे तो ये बत्तीस बनता है, ये चौंतीस बनता है, तो ऐसे इसे जोड़ेंगे तो ये सतासी पचासी बनेगा। इनमें दो का फर्क है तो इसका जोड़ होगा अगले का सतासी, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर चलते हैं नेक्स्ट पर, आर डब्ल्यू वाई हड्डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं बहत्तर पर, वर्णमाला कहा जाता है, तो वर्णमाला किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, वर्णों के व्यक्तिगत समूह को वर्णमाला कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, निम्न स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें कहा जाता है हर ह्रस्व स्वर, और जिनके स्वरों को उच्चारण करते समय ज़्यादा समय लगता है उनको कहते हैं दीर्घ स्वर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचासी है, सॉरी तिहत्तर तो रह गया। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर पर, वायु किस प्रकार का शब्द है? तो वायु हमेशा तत्सम शब्द में आता है। तत्सम शब्द वो होते हैं जो संस्कृत से यों के तो हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, रचना या बनावट के आधार पर, रचना या बनावट के आधार पर गर किस प्रकार का शब्द है? तो गर को किस प्रकार के शब्द की संज्ञा दी गई है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो इसे रूढ़ कहा जाता है। संज्ञा के कितने भेद होते हैं? तो संज्ञा के भेद होते हैं तीन। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, गाय संज्ञा, तो गाय कौन सी संज्ञा? तो जातिवादक एक जाति का बोध कराती है। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, निम्नलिखित में से क्या भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है? तो भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत नहीं आता, आपको बताना नहीं आता, तो नहीं भूकंप एक भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत नहीं आता। क्वेश्चन नंबर उनासी है, सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो सूर्य होगा। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द बताइए। तो इनमें से आपको पुल्लिंग शब्द बताना है क्या होगा? तो पुल्लिंग बताना है क्या होगा अस्सी का। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, पुल्लिंग होता है बुढ़ापा, आपको कंफ्यूज हो जाते हैं। माल शब्द, तो माल शब्द क्या एक वचन है, बहुवचन है, भी है, दोनों इनमें से कोई नहीं, तो एक वचन है माल शब्द। क्वेश्चन नंबर बयासी है, एक वृक्ष पर पक्षी बैठे हैं, इस वाक्य इस वाक्य में पर कौन सा कारक है? तो इसमें कौन सा कारक है पर में? आपको याद होगा, हमें सातवीं आठवीं से पढ़ते आ रहे हैं, कर्ता ने कर्म को कर्ण से संप्रदान के लिए अपादान से अलग होना, अधिकरण में पर, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी अधिकरण में पर। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? तो सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, छह प्रकार के होते हैं सर्वनाम, जैसे निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, ऐसे छह प्रकार के होते हैं। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, आलस्य शब्द विशेषण क्या होगा? आलस्य शब्द का विशेषण क्या होगा? तो आलस्य शब्द का विशेषण बताना आपको, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी आलस होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचासी, वनोपसदी में कौन सी संधि है? तो वनोपसदी में कौन सी संधि होगी? तो आपको बताना इसमें कौन सी संधि हो सकती है। तो राइट आंसर क्या हो सकता है इसका? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, इसमें वृद्धि संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छियासी, बहुमूर्ख का संधि विच्छेद कीजिए, सॉरी बहिर्मुख का संधि विच्छेद क्या होगा? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, बही प्लस में मुख, बही मुख, क्योंकि ये जो विसर्ग होता है ये री में बदल जाता है। क्वेश्चन नंबर सतासी है, प्रतिमान में कौन सा शब्द है? तो प्रतिमान में कौन सा समास है? तो प्रतिमान में राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो इसमें अव्ययीभाव समास है, क्योंकि प्रतीक उपसर्ग है और अव्ययीभाव समास में उपसर्ग या प्रत्यय का उपयोग ज़्यादा होता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है, महापुरुष में समास है, तो महापुरुष में कौन सा समास है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो इसमें कर्मधारय समास है, महापुरुष, इनकी इसमें कुछ विशेषता बताई गई है। क्वेश्चन नंबर उनासी है, रात्रि का पर्यायवाची निम्नलिखित में से क्या है? तो रात्रि का पर्यायवाची बताना आपको क्या होगा? तो रात्रि को अक्षमा भी कहा जाता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे पर।
मिलान करना आपको सूची एक का सूची दो से। चलते हैं, मिलान करते हैं सब दोनों मिलकर, सभी मिलकर। तो भीम पुरस्कार दिया जाता है खेल क्षेत्र में, आपको ये तो पता ही। मैं ऋषि वैद्य पुरस्कार दिया जाता है, ये भी आपको पता है, संस्कृत में दिया जाता है। हाली पुरस्कार दिया जाता है उर्दू भाषा में, सूर पुरस्कार दिया जाता है हिंदी भाषा में। नेक्स्ट है, हरियाणा में शराबबंदी कानून लागू करने वाले मुख्यमंत्री कौन था? तो किसके समय में शराबबंदी कानून मुख्यमंत्री ने बंद किया था? तो बंसी लाल तो उस समय मुख्यमंत्री था और उन्नीस सौ छियानवे में बंद किया गया था, उन्नीस सौ अठानवे में फिर से खोल दिया गया था। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, सॉरी है सोमा, यानी कि लास्ट क्वेश्चन है, साप्ताहिक पत्रिका भारत निर्माण के संपादक कौन थे? तो कौन थे भारत निर्माण के संपादक? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो चंद्रभान गुप्त ने साप्ताहिक पत्रिका भारत निर्माण का संपादन किया था। दोस्तों आप कमेंट जरूर करना आपको क्वेश्चन कैसे लगे। आगे जो भी आपके लिए practice set आएंगे वो इससे भी अच्छे तरीके से आएंगे, तो प्लीज़ कमेंट जरूर करना और थैंक यू सो मच।